जब हम बात करते हैं रोल अफ एक्रीकल्चर इंडिवेल्मेंट तो हम इसको यूजुली आप कहले हैं सग्रीगेट करते हैं अन्डर फोर सब हेडिंग्स वो हैं आपके पास प्रॉड़क्ट कंट्रिबूशन, फेक्टर कंट्रिबूशन, मार्किट कंट्रिबूशन जब हम डिसकेशन करते हैं विद रेफरेंस तु प्रॉड़क्ट कंट्रिबूशन में तो यहां पर क्या है कि अग्रीकल्चर शूट बी अबल तो सप्लाइब पूर्ड अबव तो इस अच्प्सिस्टेंस नेज तो दी लेबर वर्किंग इन क्या जी अग्रीकल्चर ने कुछ ना कुछ सर्प्लस सब प्रोड्यूस करना है और यह कहां पर जाएगा है इट विल बी यूज़ फार्दी लेबर और यह जो है अगर हम यू बात कर लें के दिर इस नो अग्रीकल्चर और यह पॉसिबल नहीं होगा कब तक उन आपैंपैंपैंपैंट नहीं करने मेंफिलेंट पंपैंपैंट आपी इस नो बौर्दी अभर यह बैट यह जो गोई गूज़ है इस सहरे को अगर हम यह बात तो देखेंट मिन इप्रितैंस अग्स्परिंच्टर तु वहं पहम ने देखा धर is a significant agricultural revolution based on the elimination of serfdom and enclosure movement. जब हम यह कहते हैं कि enclosure movement तो वहां पर क्या था? कि there are community lands, उन community lands को उन्होंने convert कर दिया into private ownership land. कि जो एक community own कर रही थी land उसको उन्होंने private ownership में दे दिया because of that conversion of community land to private ownership land इसने क्या किया? इसने क्या किया? इसने क्या क्या रेज़ अगरी कल्चिर प्रोड़क्टिव्टी सिगनिफिकेंटली और साथ-साथ इपरवाइड सर्पलस, लेबर, एंड फूट तो स्पोर्ट दे इंडॉस्ट्रियल रेवलूशन जी जो मैं सर्फडम की टर्मिनालोजी यूज कर रहूं, यहां पर क्या है? कि जो आपके पास बहुत से लार्ज फूट्रियल्स थे, उनके पास आप कहलें, डिफरेंट टाइप आफ दी जो लेबर्स थे, वो काम करते थे थे, उनसे जमीन लेके, उन फूट्रियल्स से जम मार्केट सर्पलस था, इस चीज़ को भी उसने आप कहलें, वहां पर प्रोड्यूस किया. अब जब मार्केट सर्पलस किया है, इस दिफरेंस बिफ्वें टोटल अग्रिकुल्चरल आउट्पॉट्ट एंड सब्सिस्टेंस. अब मार्केट सर्पलस कब होगा, इट रिक्र इस बिर्बॉडबर प्रोडक्टिवटी एट रिवर्ग्रिवें अर्केट सर्पलस. इफ्परोड अट प्रडक्तिवटी डस नइजू सर्पलस, और अगर यह यहां पर मुझे यहां, कोई आप कहलें, कोई फॉम्यू एक्सेक्ट करने एंडेट मार्केट अबल सर्पलस, can be done forcibly, वो forcibly क्या होगा, कि by putting taxing, by putting taxes on landlord, और कुछ इस तरह की activity जपान में भी की गई, कि when, कि if productivity does not increase, then जो भी आप कहने market surplus है, मुसको extract कर सकते हैं, by putting certain type of the taxes, और in the absence of market surplus क्या है, there is an increase in demand for food, will increase the price of food, कि if there is no marketable surplus, then क्या होगा, if there is increase in demand, it results increase in price of food and because of that increase in price of food, terms of trade of industry के लिए क्या होंगे, it has some negative impact on terms of trade for the industrial sector, कि it results in higher wages will be paid by the industry if there is no market surplus, और जब market surplus नहीं होगा इंद the agricultural sector, तो it will results reduce in profit and capital accumulation for the industrial sector, कि अगर मैं product contribution के reference में role of agriculture in development देखूं, तो यह आपके पास agriculture provides food to labor who are working in other sectors, और यह कैसे आप extract कर सकते हो, यह labor surplus आप obtain कर सकते हो, थ्रू इंप्रूमेंट of the labor productivity, और यह labor productivity by carrying out appropriate policies can be enhanced, कि थ्रू टेक्सिंग भी हो सकता है, कि if there is no market surplus, कि farmers are very much comfortable, what is being produced, तो जी वहाँ पे उस market surplus को extract करने के लिए, to motivate the farmers to produce more, कि जी कोछ टेक्सिंग लगा दिया जाए, कि जो भी उन्होंने प्रोडूस के उसका एक certain portion has been corrected by the government, अब उस requirement को meet करने के लिए क्या होगा, farmers put more effort, और उससे क्या होगा, there it will create market surplus, और अगर market surplus होगा, तो it will facilitate your industrial sector, और accumulation.